सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और हमारे नए वीडियो देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें नमस्कार दस्तक मित्रों मैं दर्मिन जोशी आप सभी का स्वागत करता हूँ इस वीडियो में हम बात करेंगे गुरू के तुला रासि में गोचर की अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंद अभी करिए जोतिस द्रस्टी से गुरू ताकतवर और सबसे उदार ग्रह माना जाता है गुरू को उच्च कोटी का समझदार ग्रह भी कहा जाता है गुरू जिसे ब्रोश्पति भी कहते हैं हर परिश्थिती को विशाल द्रस्टी से देखने की किशमता रखता है गुरू की कृपा के बिना मानिवे जिवन में सकारत्मक एवं अच्छी चीजे घटित नहीं हो सकती गुरू नकारत्मकता एवं बुरी चीजों को जीवन से बाहर फैंकता है गुरू प्रत्यक राशी में पारागवन के लिए लगभग तेरा महने का समय लेता है वर्त्मान में गुरू कन्या राशी में है जो तेरे महनों का पारागवन पुरा कर 12 सितंबर 2017 को तुला राशी में गोचर करेगा तो आएए जानते हैं गुरू के गोचर का विभिन बारा राश्यो पर क्या प्रभव पड़ेगा चलिए बात करते हैं मेश राशी की विकास और विस्तार का गुरू गोचर की अवधि में मेश राशी के जातोकों की कुनले के सात्वे भाव को प्रभावित करेगा गुरू के कारक्षेत्र शिक्षा, उच्च शिक्षा, यात्रा, प्रमोशन, पब्लिकेशन इत्यादी है ऐसे में गुरू के राशी परिवर्तन की अवधि में इन क्षेत्रों में साजेदारी के बिजनेस में आपको प्रगति हासिल हो सकती है ये साजेदारी यात्रा के दोरान प्रबल हो सकते हैं जो की लापदायक होगी ये गोचर आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा को बढ़ाने में भी योगदान दे सकता है इस समय आप अपने करीबी लोगों के साथ अपनी धानाय रुचिया और विचार धारा को साजा करेंगे इस से आपका संबन और मजबूत होगा इसके अलावा एक महत्वपन व्यक्ति के आपके जीवन में प्रवेश करने की संभावना है हाला कि इस अवधी में आप अपनी पेशेवर जिन्गी और रिष्टों के बिच खीस्तान महसूस कर सकते हैं आप रिष्टों में बहुत सारी उड़जा डालना चाहेंगे वहीं आप पर केरियर के लक्षों को प्राथ करने की भारी दबाव हो सकता है ऐसे में आप खुद को काम के बोच से अत्याधिक दबावसा महसूस कर सकते हैं इस वीडियो को पुरा देखने के बाद अगर आपको कोई भी प्रस्न है या कोई भी दुविदा है तो कॉमेंट करें या डायल करें 55181 अपने मोबैल से या उपर दी गई लिंक पर क्लिक करें और हमारे जोतिशों से बात करें आप डिस्क्रिप्शन में जाके भी लिंक पर क्लिक कर सकते हैं